जी हाँ, ये जिकड़ी भजनों का प्रोग्राम आप देख रहे हैं गांव बेलारा उमेह राजस्थान से। इसके गायक हैं धर्मेंद्र सिंह चाहर चिरमोली अकोला से, और जो ढोलक पर साथ दे रहे हैं वो हैं आकाशवाणी कलाकार मास्टर ज्वाला प्रसाद जी लालऊ आगरा से, और पैड की झनकार दिखा रहे हैं वो हैं हमारे बड़े भाई रामजीत जी बड़ीका से, और हमारी इस आवाज को देश विदेशों तक पहुंचा रहे हैं वो हैं हमारे Pandit Rohtash D J sound service Januthar Rajasthan से। लीजिए। हाँ तो परम आदरणीय पंच कमेटी एवं मेला प्रांगण में पधारे हुए सभी जिकड़ी के शौकीन श्रोता, इस पृथ्वी का श्रृंगार गंगा यमुना के समान सती सावित्री जैसी मेरी माता और बहन, सभी के चरणों में मेरा हाथ जोड़कर नमामि नमस्कार राम राम साहब। पहली बार आपके मेला में आया हूं। सज्जनों, सभी कलाकार अपनी योग्यता का परिचय देते हुए चले जा रहे हैं। अच्छे कलाकार अभी हमारे प्रहलाद भाई साहब गा रहे थे, लाजवाब, जिसका कोई जवाब नहीं। लेकिन कवि ने एक दोहे में लिख दिया चार लाइनों में, मां साहब क्या लिख रहे हैं कि ये क्षण भंगुरी, इस मानव को समझाया कवि ने, चेतावनी दी कि क्षण भंगुर जीवन की कलिका, और कल प्रात को जान ये खिली न खिली, मलिया गिर की सुच शीतल मंद, सुगंध समीर चली न चली। वो क्यों? कल काल कुठार लिए फिरता, और ये तन नम्र पे चोट, और ये झिली न झिली। इसलिए रट ले हरि नाम ये अरी रसना, फिर अंत समय पे ये हिली न हिली। आदरणीय श्रोताओं, बात उस समय की है, एक समय वो कौन, इधर वो राणा मीरा जी को मारने का काफी प्रयास करता है, कभी विष का प्याला भेजता है, कभी सर्पों की पिटारी को भेजता है, लेकिन जब मीरा जी पर कोई असर ना हुआ तो मीरा ने क्या काम किया, अपनी मां के पहुंच गई। जब मैया ने कहा बेटी तू अपने ससुराल चली जा, लेकिन आप जैसे बुद्धिजीवियों ने कहा है ये मां की ममता में हर क्षमता, मां की ममता में हर क्षमता, अरे वो भगवान की मूरत होती है। उस राम और घनश्याम को भी एक मां की जरूरत होती है। सज्जनों, मीरा जी से कहा, मीरा की मां ने, बेटी तू अपनी ससुराल चली जा, लेकिन मीरा ने कहा मैया ठीक है तू नहीं मानती है, लेकिन एक बात सुन। लेकिन सर जी कैसे कहा है, हूं मैं नंदगाम चली जाऊंगी, मां सुन, मैं नंदगाम चली जाऊंगी और ब्रज धाम चली जाऊंगी, हर जगह चली जाऊंगी पर वहां नहीं जाऊंगी। वो क्यों? और मैं तो राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण गाऊंगी मैं, वो मैं राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण गाऊंगी। क्यों? वो राणा मत वाला, क्या बात है सर जी, वो राणा मत वाला और भेजा विष का प्याला, वो राणा मत वाला भेजा विष का प्याला, ये चरणामृत कर दिया विष अमृत कर डा। वो राणा मत वाला भेजा विष का प्याला, चरणामृत कर दिया विष अमृत कर डाला। आदरणीय श्रोताओं, ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दे रहे हैं हमारे श्याम अखा निवासी सौंख मथुरा से। सुनिए मां साहब, वो राणा मत बाला और भेजा विष का प्याला, शरण अमृत कर दिया, विष अमृत कर डाला। क्यों? अब कहा लाल लाल रंग में अपने अपने ये इक्यावन रुपए पुरस्कार दे रहे हैं अजय सिंह बेलारा निवासी, और दस दस रुपए का पुरस्कार हमारे चाचा जी भाई सभी दे ही रहे हैं। ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है हमारे सुखवीर जी बेलारा निवासी। ये लाल लाल रंग में अपने, क्या बात है सर जी, ये लाल लाल रंग में अपने कपड़े रंगाऊंगी।
लाल लाल रंग में अपने कपड़े रंगाऊंगी,
क्या बात है मां साहब,
ये लाल लाल रंग में अपने कपड़े रंगाऊंगी,
लाल लाल रंग में अपने कपड़े रंगाऊंगी, ब्रज की गलियों में अपनी। ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है
ब्रज की गली में अपनी कुटी में बनाऊंगी।
सौदान सिंह। ब्रज की गलियों में अपनी कुटिया बनाऊंगी और राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण गाऊंगी मैं, राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण गाऊंगी, ये राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण गाए। आदरणीय श्रोताओं, ऐसा कोई प्रसंग शेष नहीं जो कि आपने दस बीस बार न सुना हो।
बहुत बढ़िया।
ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है हमारे बलवीर सिंह मार साहब ने। मैं तो बार बार आशीर्वाद की कामना करूंगा। ऐसा कोई प्रसंग शेष नहीं जो कि आपने दस बीस बार न सुना हो, लेकिन फर्क इतना होता है, कवियों की कविता और गाने वाले का ढंग, कलाकार का तजुर्बा अलग हुआ करता है। मां साहब, जिस समय महाभारत को चलते चलते जब तेरह दिन व्यतीत हो गए, भीमसेन ने देखा और श्याम सुंदर से कहा, प्रभु ये क्या कारण है? मुझे आज ऐसा एहसास होता है, ये मालूम होता है कि इस रणभूमि के अंदर हमारी निश्चित हार होने वाली है, हमारी विजय नहीं हो सकती है। इतने वचनों को सुना और भगवान श्याम सुंदर ने कहा, भीमसेन सुन, विजय हो सकती है, जो चाहो खुशलात, जो चाहो खुशलात, झूठ को ले सहारो, और ये आज समर के बीच गयो है वो अश्वत्थामा मारो, हल्ला देव मचाए, ये व्याकुल है जाए गुरु तिहारो, सो सुत सरता में जाए, सो डार धनुष धरणी पे देखो फिर विजय मिलेगी आपको। ये एक से एक रुपए का पुरस्कार दिया है बनिया सरपंच जी सिकरोरी वालों ने। बार बार आशीर्वाद की कामना करते हुए महाराज साहब, भगवान श्याम सुंदर ने कहा, भीमसेन सुन, विजय हो सकती है, चिंता करने वाली बात नहीं है। आपको यह मालूम है, अरे रणभूमि के अंदर एक अश्वत्थामा नाम का हाथी मारा गया है, आप ये हल्ला मचा दो कि मैंने अश्वत्थामा को मार दिया। सज्जनों, ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार भोला सिंह बेलारा निवासी। और कहा है, ये आपको मालूम है कि अश्वत्थामा नाम का हाथी मारा गया है, आप ही हल्ला मचा दो। लेकिन सज्जनों, इसके पीछे एक राज छुपा हुआ था। भीमसेन ने अश्वत्थामा नाम के एक हाथी को मारा था और उधर अश्वत्थामा गुरु द्रोणाचार्य के बेटे का नाम था। तो भगवान श्याम सुंदर के कहने पर गुरुदेव भीमसेन क्या कहने लगे हैं? ए रे सोरा भीम ने कर्यो द्रोण सुता, ये मर्यो आज बलधारी।
क्या बात है?
और ये सबरे पांडव, और ये सबरे पांडव खुशी मनाए रहे, हंस रहे दे दे तारी। क्या बात है?
और कान परी आवाज गुरु महा, क्या बात है सर जी, ये पचास रुपए दिए हमारे दादाजी हैं भगवान सिंह बेलारा निवासी। कहाँ है? अरे कान परी आवाज गुरु महाराज पूछते डोले, ये कान परी आवाज गुरु महाराज पूछते डोले, साची ना ये साची ना कोई कहे भैया झूठ सब बोले। लेकिन मां साहब इसी के साथ साथ कवि क्या लिख रहे हैं? आदमी वही है यारो, आदमी वही है यारो, आज के जमाने में आदमी से आदमी की बात करे आदमी। क्यों? आदमी ने आदमी को, ये आदमी ने आदमी को आदमी तभी माना, आदमी के संग में दिन की रात करे आदमी। लेकिन मां साहब ये कहते परमात्मा, कहते परमात्मा है वो दुष्ट आत्मा, कहते परमात्मा है वो दुष्ट आत्मा, आदमी के संग में जो घात करे आदमी। हो रे। आदरणीय सज्जनों, जब भीमसेन ने कहा है कि आज मैंने अश्वत्थामा को मार दिया, ये आवाज गुरु द्रोणाचार्य ने सुनी। लेकिन गुरु द्रोणाचार्य ने कहा, भीमसेन इसमें तेरा कोई दोष नहीं, इसमें तेरा कोई कसूर नहीं। क्यों नहीं? अब गुरु द्रोणाचार्य कहने लगे, मां साहब कैसे? ये हरस हबस की, ए भीमसेन, ये हरस हबस की और देख मंडी है, ये हरस हबस की और देख मंडी है, अनमोली रतन बिक जाते हैं ये हरस हबस की।
ये हरस हबस की मंडी है, कहा है भीमसेन सुन, ये हरस हबस की मंडी है, अनमोल रतन बिक जाते ही। वो क्यों? अनमोल रतन बिक जाते ही, लेकिन ये कागज के चमकते, ये कागज के चमकते नोटों से, कागज के चमकते नोटों से लाखों के चमन बिक जाते हैं। ये हरस हबस की क्या बात है। और ये मुल्ला के भीमसेन सुन, ये मुल्ला के सजदे बिकते ही, क्या बात है, ये मुल्ला के सजदे बिकते ही, Pandit के भजन बिक जाते ही। क्यों? ये Pandit के भजन बिक जाते ही, बिक जाती हैं रातें। ए भीमसेन, ये बिक जाती हैं रातें दुल्हन की, बिक जाती हैं रातें दुल्हन की, मुर्दों के कफन बिक जाते हैं। ये हरस हबस की मोली रतन बिक जाते हैं। आदरणीय श्रोताओं, इतने वचनों को सुना, लेकिन मार साहब हुआ क्या? ये रहे रही द्रोण, ये है रही द्रोण गुरु कुल शंका, और ये कैसे मारियो वीर रण बंका।
ये पैदा ऐसो हो ये रे पैदा ऐसो कौन भयो है। गुरु द्रोणाचार्य ने कहा भीमसेन सुन, पैदा ऐसो कौन भयो है, यानी बेटा मार दियो है। ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है बंटी सरपंच जी सोगर निवासी, और ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है, ये गुप्त दान दिया है साहब। ये रे पैदा ऐसो, ये एक से एक रुपए का पुरस्कार दिया है सत्तो सूरोता निवासी ने। कैसे कहा? अरे पैदा ऐसो वो कौन भयो है, पैदा ऐसो वो कौन भयो है, यानी बेटा मार दियो है। क्या बात है? हो पैदा ऐसो कौन भयो है, यानी लाला मार दियो है, दियो है रे। सज्जनों, अब सुनेंगे गाना, और गाना भी क्या है मां साहब, फिल्मी दुनिया वाले लिख रहे हैं, और क्या लिख रहे हैं? ये क्या तुझे पता है ए गुलशन, ये तो रही फिल्म वाली बात, लेकिन मां साहब भगवान श्याम सुंदर ने कहा है अर्जुन से, क्या तुझे पता है ए अर्जुन, मैं एक राज बताने वाला हूं और तू मर जाता उस कर्ण के हाथों से, तुझे मैं ही बचाने वाला हूं। भगवान श्याम सुंदर ने कहा, तो अर्जुन ने कहा प्रभु आपने मुझे बचाया क्यों? अरे मुझे मर जाने देते उसके हाथों से, तुमने बड़ी भूल की कन्हैया। ठीक है कोई बात नहीं है, लेकिन एक बात बताओगे? तो सुनिए अर्जुन क्या कहते हैं मां साहब। हो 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 आ, क्या बात है सर जी। अर्जुन ने कहा कन्हैया सुन, महाभारत किसने देखा है? ए कन्हैया, ये महाभारत किसने देखा है? बता कौन कौन को मार गया। महाभारत किसने देखा है, बता कौन कौन को मार गया। जब महाभारत का युद्ध हुआ मैं जीत गया या हार गया। ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार दिया है ज्वाला प्रसाद जी पूर्व सरपंच जी ने। मां साहब क्या कहा, जब अर्जुन ने कहा है कन्हैया से, तो अब कन्हैया कह रहे हैं कि अर्जुन ले सुन। तो क्या कहा सर जी, ये दो लोगों ने देखा है, ये दो लोगों ने देखा है, एक घर एक पेड़ की डार गया। एक जो छोकरा के पेड़ पर शीश लटका हुआ था बबरी का, और एक जो पूरा महाभारत अंधी और अंधाओं को बता रहा था। कैसे? ये दो लोगों ने देखा है, एक घर एक पेड़ की डार गया। ना तू जीता ना मो जीता, कहा ना तू जीता ना वो जीता, धर्म जीत गया पाप हार गया। जब इतने वचनों को सुना और अर्जुन ने कहा कन्हैया हमने धर्म कहां किया है, क्या विजय हमारी धर्म से हुई? तो कन्हैया ने कहा और क्या अर्जुन? लेकिन अर्जुन कह रहे हैं कन्हैया यहां भी आपने छल किया। अब मां साहब अर्जुन क्या कह रहा है, क्या बात है मां?
क्या कह रहा है बेटा?
ये महाभारत मोहन तुमने, अर्जुन ने कहा है प्रभु सुनिए, ये महाभारत मोहन तुमने हमारे घर में क्यों करवाया है? ये हमारे ही घर में आग लगी। ये इक्यावन रुपए का पुरस्कार भगवान सिंह बेलारा निवासी दे रहे हैं। क्या कहा मान साहब? ये हमारे ही घर में आग लगी, तुमने भाई से भाई को लड़ाया है, इसलिए हमने धर्म से धर्म को नहीं जीता। कन्हैया हमने धर्म से धर्म को नहीं जीता, तुमने छल से हमें जितवाया है। क्या बात है मां साहब। अब अर्जुन ने कहा कन्हैया सुन, पहली जगह तुमने छल कहां किया? तो कैसे कहा मां साहब? वो दादा भीष्म पिता में थे, वो दादा भीष्म पिता में थे, उन्हें कौन तारने वाला था? बहुत सुंदर। वो दादा भीष्म पिता में थे, उन्हें कौन तारने वाला था? इच्छा मृत्यु वरदान मिला, उसे कौन मारने वाला था, उसे कौन मारने वाला था? लेकिन जब निहत्ता, अर्जुन ने कहा है श्याम सुंदर से, प्रभु अब दूसरी पंक्ति क्या कह रही है मां साहब? वो कहा है अर्जुन ने, कन्हैया सुनिए, मैंने मरने को चिता सजाई थी। ए कन्हैया, मैंने मरने को चिता सजाई थी और तुमने बास में घात करी। मैंने मरने को चिता सजाई थी और तुमने बास में घात करी। ये चक्र सुदर्शन, चक्र सुदर्शन लगा सूर्य पे, तुमने दिन की रात करी।
ओ तुमने दिन की रात करी। हाँ,
चक्र सुदर्शन लगा सूर्य पे, तुमने दिन की रात करी।
और
और वो परशुराम का श्राप लगा, वो परशुराम का श्राप लगा, और श्राप जो आड़े आता ना, और पहिया जमीन में नहीं धसता तब योद्धा मारा जाता ना।
ओ जब योद्धा मारा जाता ना, जब योद्धा मारा जाता ना,
और ये भीख मांगने गई माता,
क्या बात है?
ये भीख मांगने गई माता और कर्ण के पास में जाती ना, इसलिए भीख मांगने गई माता वो कर्ण के पास में जाती ना, और पांच बाण उस कर्ण से लेकर कुंती माता आती ना,
कुंती माता आती ना।
इसलिए वो निहत्ता खड़ा था वीर कर्ण। बहुत सुंदर, वो निहत्ता खड़ा था वीर कर्ण, मैंने उस पर तीर चलाया है, इसलिए हमने धर्म से धर्म को नहीं जीता, तुमने छल से हमें जितवाया है।